Brahma Sutra के द्वितीय अध्याय के चौथे पाद में पिछले बार हमने चार सूत्र किया था, जो बेसिकली प्राण और इंद्रियों से रिलेटेड डिस्कशन हम कर रहे हैं। पहला चीज था कि ये जो प्राण शब्द है वो किस अर्थ में यूज होता है, तो उपनिषदों में किन किन अर्थों में प्राणों का यूज हुआ है। प्राण इंद्रियों के अर्थ में भी यूज हुआ है, प्राण जो वाइटल फोर्स है उस अर्थ में भी यूज हुआ है, प्राण सांस के अर्थ में भी यूज हुआ है। तो ये दूसरा था कि क्या ये जो प्राण, प्राण शब्द से यहाँ इंद्रियां भी हैं, सेंसेस, क्या ये नित्य है, इटर्नल है, विदाउट एनी ओरिजिन है या पैदा होते हैं? और ये सवाल इसलिए उठा क्योंकि कुछ उपनिषदों के स्टेटमेंट सेल्फ कॉन्ट्राडिक्टरी थे, जिसमें ऐसा लग रहा था कि मानो प्राण वगैरह आत्मा की तरह ही अनमेड है, इटर्नल है। तो उसकी क्लैरिफिकेशन किया कि नहीं, ये मेड होते हैं, ये बनते हैं, ये इटर्नल नहीं है। तीसरा जो पॉइंट डिस्कशन हुआ था, तो ये जो इंद्रियां हैं, जो प्राण शब्द से जिनका रेफरेंस मिलता है, क्या ये पहले पैदा हुए बाद में पंचमहाभूत फाइव बेसिक एलिमेंट्स, या फाइव बेसिक एलिमेंट के बाद ये पैदा हुए? ये जो इंद्रियां हैं, इंद्रिया प्राण सब, इनके नंबर्स के बारे में भी कंफ्यूजन है, और वो आज आज करेंगे उस उस टॉपिक पर, कितने इंद्रियां एक्चुअली हैं। जो पांचवा सूत्र करेंगे वो नंबर से रिलेटेड होगा, पांच और छह सूत्र लेते हैं। सप्त गतेर्विशेषितत्वाच्च, प्राणों को हम उधर से लाएंगे। प्राण का मतलब यहाँ इंद्रियां, ऑर्गन्स, सात इंद्रियां हैं। अब आप घबराएंगे, पांच बोलते तो समझ में आता, दस बोलते समझ में आता, ग्यारह बोलते समझ में आता, या सोलह बोलते तो भी समझ में आता। भाई पंच प्राण, पंच कर्मेंद्रियां, पंच ज्ञानेन्द्रियां, मन। अब ये सात कहां से <laughs> फिट बैठता है? चलो इसको देखेंगे। तो सात इंद्रियां हैं स्क्रिप्चर्स में, दो कारणों से। एक तो गति है, उनकी जो कॉग्नाइजेशन है गति के कारण से, और विशेषित उनकी जो स्पेसिफिक नेचर है या स्पेसिफिकेशन है, विशेष विशेषता है, उसके कारण से सात इंद्रियां हैं।
ध्यान रखिए, ये दो सूत्र है नंबर से रिलेटेड, ये उसका पहला सूत्र है, तो इट्स नॉट फुल, मतलब इसमें जो कुछ पढ़ेंगे वो पूरा स्टेटमेंट नहीं, एक स्टेटमेंट का आधा पढ़ेंगे। <laughs> अब ये स्टेटमेंट आने की जरूरत क्यों पड़ी? क्योंकि उपनिषदों में ऐसे एक दूसरे से कॉन्ट्रडिक्ट करने वाले कुछ स्टेटमेंट्स मिलते हैं नंबर के बारे में। जैसे कुछ बताऊं, मुंडक उपनिषद दो एक आठ में आता है, सप्त प्राण प्रभवन्ति तस्मात्। ये प्राण शब्द अगेन उसके लिए नहीं है, इंद्रियों के अर्थ में यूज हुआ है। उससे सात प्राण पैदा हुए, नंबर सात आया। फिर तैत्तिरीय संहिता पांच एक सात एक में आता है, सप्त वै शीर्षण्याः प्राणः द्वौ कर्णौ द्वे च चक्षुषी द्वे नासिके मुखम च। शब्द देखिए, मुंह में, हेड में शब्द दिया प्राण, पर क्या काउंट कराया वो देखिए, द्वौ कर्णौ दो कान, द्वे च चक्षुषी दो आंखें, द्वे नासिके दो नाक, और मुखम, मतलब दो दो चार दो छह सात। पर इनके लिए शब्द क्या दिया? इंद्रियां नहीं दिया, क्या शब्द दिया? प्राण। तो यहां भी उन्होंने सात ही बताया। इसी तरह बृहदारण्यक उपनिषद तीन दो एक में आठ प्राणों का मेंशन है और उनको ग्रह शब्द कहा। ग्रह का अर्थ होता है ग्रहण करने के जो मीन्स या इंस्ट्रूमेंट होते हैं, ग्रहण समझते हैं, रिसीवर्स। ग्रह मतलब रिसीवर्स। आपके शरीर में, आपके लाइफ में रिसीवर्स कौन है? इंद्रियां है, प्राण है, जो बाहर से चीजों को रिसीव करते हैं। और उनका नंबर आठ बताया, पांच नहीं, दस नहीं, ग्यारह नहीं। जैसे कति ग्रह, कितने रिसीवर हैं ग्रहण करने वाले, अष्टौ ग्रह, आठ ग्रह हैं। ग्रह मतलब प्लानिट नहीं, अगेन इंद्रियों को कहा। क्या क्या नंबर नेम भी दिया, वाक, वाक मतलब वाणी, जिह्वा जीव टेस्ट के लिए, चक्षु आंख, श्रोत्रम कान, मनः माइंड, हस्तौ दोनों हाथ, त्वक और स्किन। इसमें पांच ज्ञानेंद्रियों का नंबर है, दो कर्मेंद्रियां है और एक मन है, टोटल आठ। फिर बृहदारण्यक उपनिषद में ही तीन नौ चार में आता है ग्यारह प्राण, मतलब सात आठ फिर ग्यारह नंबर। जैसे वो कहता है कथमे रुद्रा इति, और वहां इनको रुद्र कहा। इनको रुद्र क्यों कहा? रुलाने वाले, रोदयति इति रुद्र। क्यों रुलाते हैं? मतलब जब ये शरीर से निकल जाते हैं तो रिश्तेदार भी रोते हैं और व्यक्ति भी रोता है।
ना, इसलिए तो कतमे रुद्रा इति सवाल आता है, how many Rudras are there? दशमे पुरुषे प्राण, कहते हैं पुरुष में मतलब जीव में दस प्राण हैं, आत्मा एकादश और आत्मा ग्यारहवां है। तो उन्होंने दस प्राण और एक आत्मा को माना। और ये जो दस प्राण है वो वो वाला नहीं, प्राण अपान और फिर जो पंच उपप्राण है, धनंजय, देवदत्ता आदि, क्रुकल आदि नहीं, ये दस प्राण इंद्रियों के लिए आया। फिर बृहदारण्यक उपनिषद दो चार ग्यारह और चार, चार पांच बारह, दोनों जगह बारह प्राणों का रेफरेंस आता है, ट्वेल्व। प्रश्नोपनिषद चार आठ में तेरह प्राण आते हैं। अच्छा, जहां बारह आएगा उसकी काउंटिंग कैसे होगी? पांच कर्मेंद्रियां, पांच ज्ञानेंद्रियां, एक मन और एक बुद्धि, ठीक है। प्रश्नोपनिषद चार आठ में तेरह प्राणों का रेफरेंस है इंद्रियों का, तो तेरह का अर्थ में क्या लेंगे? पांच ज्ञानेंद्रियां, पांच कर्मेंद्रियां, मन, बुद्धि और चित्त। वो तो हम बाद में डिस्कशन करेंगे। तो बात है कि उपनिषदों में सात, आठ, ग्यारह, बारह, तेरह इस तरह के इतने सारे तरह के नंबर्स मिलते हैं जो किसी को भी कंफ्यूज करेगा। फिर शब्द प्राण शब्द आता है, इंद्रिय शब्द नहीं कह रहे। और हम तो नॉर्मली व्यवहार में जानते हैं प्राण मतलब सांस और उनके जो फाइव वेरिएशंस हैं, और इंद्रियां मतलब जो जो पांच ज्ञान इंद्रियां, पांच कर्मेंद्रियां, मन बुद्धि चित्त अहंकार, वो चार है, एक है, दैट्स ए डिफरेंट थिंग, वो तो बाद में डिस्कस करेंगे। ये जो कंफ्यूजन है, इस कंफ्यूजन को दूर करने के लिए ये सूत्र कहता है सात प्राण है, और वो सात प्राण वो उनको काउंट कर रहे हैं जो यजुर्वेद में और बाकी जगह है, जिसको आप कहते हैं जो मुंह के ऊपर रहने वाले इंद्रियां है, दो कान, दो आंख, दो नाक और एक मुंह। पर बात यहाँ पूरी नहीं हुई, इसलिए आप घबराइए मत। इसकी अगला सूत्र जो है उससे रिलेटेड है। हस्तादयस्तु स्थिते तो नैवम, तो क्या सात ही प्राण माने? आंसर है नैवम, नहीं। हस्तादयस्तु स्थिते, इस, अतः इसके अलावा बियॉन्ड दैट हाथ वगैरह भी होते हैं। अब हाथ वगैरह होते हैं, वगैरह आदि मतलब एटसेट्रा। तो सात प्राणों के अलावा एडिशन में और भी हाथ आदि होते हैं जिनके कारण प्राण सात नहीं है। हाथ आदि में जो पंच कर्मेंद्रियां हैं, एक तो हाथ है।
पाद जिसको आप पैर कहते हैं, वाक जिसे आप बोलते हैं, मुंह जो टंग है ना, जिह्वा, वो वो रस के लिए भी आता है, तो वो ज्ञानेंद्रियां। तो मुंह में आपकी दो इंद्रियां हैं, पता है कि नहीं? कर्मेंद्रियां भी है जो बोलते हैं, और रसेंद्रिय रसनेन्द्रिय जिसे आप चखते हैं। तो आपका मुंह में दो चीजें हैं, बोलने वाला कर्मेंद्रिय, चखने वाला ज्ञानेंद्रिय। पायु जो एनस है, और उपस्थ जो जननेन्द्रिय ऑर्गन ऑफ जनरेशन है। तो ये पांच कर्मेंद्रियां है। पांच और वो सात मिलाएंगे, टोटल कितने बने? बारह। आप ग्यारह माने, बारह माने, तेरह माने, चौदह माने, फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि ये चारों नंबर एक ही टाइप की चीज को बताते हैं। अब इसको डिस्कस करते हैं, एक दो मिनट में समझ में आएगा। पांच ज्ञानेंद्रियां, पांच कर्मेंद्रियां, ये दस, ये फाइनल है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। दस हो गए। ग्यारहवां मन है, तो ज्ञानेंद्रिय कर्मेंद्रिय प्लस मन ग्यारह, तो नॉर्मली ग्यारह एक्सेप्टेड है। पर मन जो एक तत्व है उसके अलग अलग फंक्शन के कारण मन को चार तरह से माना जाता है, जिसको आप मन, बुद्धि, चित्त, अहंकार कहते हैं। तो ये जो चार चीजें हैं, ये एक ही मन के चार अलग अलग फंक्शंस के कारण उसके चार अलग अलग नाम हैं। कहीं कहीं वो फंक्शन के बेस्ड पर भी एक नाम एक्स्ट्रा जोड़ दिया जाता है, या दो नाम तीन नाम जोड़ दिया जाता है, तो नंबर वो चेंज होते रहते हैं। मतलब आप क्या समझ के जाएंगे, पांच ज्ञानेंद्रियां, पांच कर्मेंद्रियां फाइनल, मन एक ग्यारह। अगर कोई मन के साथ बुद्धि को भी जोड़ दे बारह, अगर कोई मन बुद्धि प्लस चित्त इन तीनों को जोड़ दे तो तेरह, कोई मन बुद्धि चित्त अहंकार चारों को जोड़ दे चौदह। पर ग्यारह और ग्यारह बारह तेरह चौदह कुछ भी बोले, समझाना वही ग्यारह को ही है। बाकी तीनों जो है वो माइंड के अलग अलग फंक्शंस हैं। और ये जो चार तरह के फंक्शन है, ऐसा नहीं कि ये किसी इंडिविजुअल का ओपिनियन है, सारे शास्त्रों में इंक्लूडिंग vedant में, योग दर्शन में, सारे दर्शन शास्त्रों में इस पर सम्मति है कि एक मन उसके अलग अलग फंक्शन होने के कारण कभी कभी वो चारों नाम से बताए जाते हैं, कभी तीन नाम से, कभी दो नाम से, कभी एक नाम से। अब हम समझते हैं कि चारों का फंक्शन क्या है। पहली चीज ये कि जो जिसको आप मन कहते हैं वो माइंड है, जो आपकी संकल्प विकल्पात्मक मन, जो आपकी इच्छाएं होती हैं, जो आपकी ये पसंद है ये नापसंद है, लाइकिंग डिसलाइकिंग, इमोशंस, डिजायर्स, ये सब चीजें, ये जो फंक्शन है, इस फंक्शनल इंस्ट्रूमेंट को हम कहते हैं मन, अंग्रेजी में आप माइंड कहते हैं। दूसरा है बुद्धि, मन का वो फंक्शन जो डिस्क्रिमिनेट करता है, अंडरस्टैंडिंग में हेल्प करता है, जो समझने में जो हेल्प करता है और जो डिटरमाइन करता है। बुद्ध अवगमने, टू अंडरस्टैंड। बुद्धि के लिए और एक शब्द है विवेक, विवेच्यते, विवेचन वाला डिस्क्रिमिनेट करना, है ना नहीं, और डिटर्मिनेशन, उसको फाइनलाइज करना। तो ये तीन चीजें बुद्धि के द्वारा होता है। तो ये बुद्धि, इसको आप अंग्रेजी में इसके लिए यूज करते हैं विजडम, इंटेलेक्ट यूज करते हैं। जो चित्त है, जो चैतन्य से रिलेटेड जो माइंड है, मतलब जो आपकी मेमोरी है, जो कुछ भी हम करते हैं, एक्सपीरियंस करते हैं या काम करते हैं, उसका जो मेमोरी जो एक्यूमुलेटेड होता है, उस उस स्टेज को हम चित्त कहते हैं। जहां की आपकी वासनाएं, आपकी टेंडेंसी जहां से पॉपअप करते हैं, जहां से आपके एटीट्यूड बनते हैं, जिसके कारण आपकी पसंद नापसंद बनते हैं, तो उसको हम चित्त कहते हैं। और अहंकार है जिसको आप कहते हैं इगोइज्म, अर्थात जिसमें आईनेस की फीलिंग होती है, जहां आप इस शरीर के साथ अपने आप को आइडेंटिफाई करते हैं, और ये आइडेंटिटी जरूरी है एक्सटर्नल वर्ल्ड से डील करने के लिए। और वो जो आइडेंटिफाई करने का जो इंस्ट्रूमेंट है उसी को हम अहंकार करते हैं। जब आप उस आइडेंटिफिकेशन को आ, में डिल्यूटेड हो जाते हैं, मोहग्रस्त हो जाते हैं, तो आप कहलाते हैं घमंडी, प्राउड, एरोगेंट कहलाते हैं। पर जब उस आइडेंट वो आइडेंटिटी जरूरी है, without getting identified with this body आप अपना regular day to day life कैसे करेंगे? मेरा नाम अमुक है, यहाँ मुझे साइन करना है, ये मुझे डिग्री लेना, कहीं ना कहीं तो आप अपने आप को रखेंगे ना। फिर मैं हूंगा तो तुम होगे, वो होगा, तभी तो आपकी बातचीत होगी ना। तो दैट इज द अहम। तो ये चार तरह के फंक्शन हैं, ये उसी इंटरनल इंस्ट्रूमेंट अंतःकरण का ही काम है। उस अंतःकरण एक है, पर चारों तरह से फंक्शन करने से उसको कभी अंतःकरण चतुष्टय भी बोलते हैं। अब लक्ष्मण जी ने हाथ उठाया था, अब आप बोलिए।
नहीं, वो योग योगा में आठ चक्रों का शोधन और नौ नौ द्वारों पर संयम, नौ द्वार में उसमें इन इसको ऐड कर देना।
वो नवद्वार में वही आते हैं। मतलब द्वार का मतलब होता है जो आपकी बॉडी में जो छेद हैं, छेद समझ, जहां जहां भी छेद है वो सब द्वार हैं, और आपकी बॉडी में नौ तरह के छेद।
जी हाँ, वही वही वही।
हाँ, पर वो नवद्वार में क्या है कि बहुत सारे तो कर्मेंद्रियों में आ जाते हैं, कुछ ज्ञानेंद्रियों में आ जाते हैं, जैसे आंख, ये भी एक दरवाजा है, पर ये ज्ञानेंद्रियां है।
ब्रह्म।
और जो ऑर्गन ऑफ जनरेशन है तो वो वो कर्मेंद्रिय में आता है, है ना? नहीं तो वो नवद्वार एक अलग क्लासिफिकेशन है, इंद्रियां एक अलग क्लासिफिकेशन।
हाँ, थैंक यू.
ओके, तो ये दो सूत्र के द्वारा कंक्लूजन क्या हुआ? एक्यूरेट नंबर अगर देखें तो वहां सात और यहाँ हाथ आदि से हम कर्मेंद्रियों को पांच लेंगे तो सात पांच कितने बन जाएंगे? बारह। बारह बनेंगे। तो बारह में हम ले सकते हैं पंच ज्ञानेंद्रिय, पंच कर्मेंद्रिय, मन और बुद्धि, है ना। पर अगर कोई ग्यारह भी आपको कहीं मिलता है तो वो कोई कॉन्ट्राडिक्ट नहीं करता। कहीं अगर चौदह भी मिलता है वो कॉन्ट्राडिक्ट नहीं करता, तेरह भी मिलता है कॉन्ट्राडिक्ट नहीं करता, क्योंकि ग्यारह के बाद जितनी भी नंबर है वो माइंड के ही अलग अलग फंक्शन को बताएगा, मन बुद्धि चित्त अहंकार। क्लियर है? तो ये है इंद्रियों की नंबर्स। और दूसरी चीज जो आपको ध्यान रखना है, यहाँ सारे इंद्रियों के लिए जो उपनिषदों में शब्द यूज किया गया, हर जगह प्राण शब्द यूज हुआ है। तो प्राण शब्द जहां जहां आए उसका अर्थ ये प्राण अपान व्यान नहीं है, इससे इंद्रियार्थ भी हो सकते हैं। और पिछले बार आपने पढ़ा था प्राण शब्द से हिरण्यगर्भ का भी अर्थ होता है, परमात्मा का भी अर्थ होता है। तो कहीं भी प्राण शब्द देखे जंप मत करिए कि प्राण मतलब केवल सांसें या प्राण अपान व्यान। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो अच्छा लगे लाइक भी जरूर करें।